यहाँ पर प्रश्न है कि एक रेलगाड़ी तीन किलोमीटर की दूरी दो मिनट में तय करती है तो छः घंटे में कितनी दूरी तय करेगी? तो यहाँ पर हमें निकालना क्या है? तो इस प्रश्न में हमें यह बताना है कि यह रेलगाड़ी जब तीन किलोमीटर की दूरी दो मिनट में तय कर देती है तो छः घंटे में कितनी दूरी तय करेगी? तो यहाँ पर हमें दूरी ज्ञात करना है। और दूरी का सूत्र क्या होता है? तो दूरी का सूत्र होता है चाल गुणे समय। तो देखिए यहाँ पर दिया क्या क्या है। यहाँ पर तो समय दिया है कि छः घंटे में हमें मालूम करना है कि कितनी दूरी तय करेगी, लेकिन दूरी का सूत्र में चाल भी आता है और हमें चाल नहीं मालूम है कि इस रेलगाड़ी का चाल क्या है। तो इस प्रश्न में सबसे पहले हमें यह मालूम करना होगा कि यह रेलगाड़ी की चाल क्या है, यानी कि इसकी स्पीड क्या है। तो देखिए चाल का सूत्र होता है दूरी बटा में समय। तो यहाँ पर देखिए दूरी दिया है, दूरी कितना है? तीन किलोमीटर है और समय कितना है? समय है दो मिनट। तो इससे हम इस ट्रेन की चाल निकाल लेंगे। और हाँ, यहाँ पर एक बात हमेशा ध्यान दीजिएगा, देखिए जब भी इस तरह का प्रश्न रहता है ना, तो यहाँ पर जो मात्रक दिया है ना, यह मात्रक क्या है? यह मात्रक है किलोमीटर में, ठीक। और देखिए समय का मात्रक क्या है? समय का मात्रक है यह है मीटर में। तो इस तरह से नहीं होता है। देखिए मात्रक का एक फार्मूला होता है ईसाई पद्धति में कि किलोमीटर के साथ किलोमीटर के साथ घंटा लगता है। क्या लगता है? तो किलोमीटर के साथ घंटा लगता है और मीटर के साथ सेकंड लगता है। तो देखिए यहाँ पर दूरी जो है यह किलोमीटर में है ना, और समय क्या है? मिनट में है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस समय को घंटा में बदलेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो मिनट को हम घंटा में किस तरह से बदलेंगे, तो देखिए आप जानते हैं कि साठ मिनट बराबर होता है एक घंटा, यह तो आप सभी लोग जानते हैं। इसलिए समझिएगा यहाँ पर जरा, एक मिनट बराबर एक बटा में साठ घंटा, तो इसलिए इसी तरह से हो जाएगा दो मिनट बराबर दो बटा में साठ घंटा। तो मिनट को जब हम घंटा में बदलेंगे तो यह क्या होगा? यह होगा दो बटा में साठ। अब हमें इससे चाल मालूम चल जाएगा। दूरी दिया है तीन किलोमीटर, समय क्या है? समय है दो मिनट, लेकिन इसको हमने घंटा में बदला है तो यह आया है दो बटा में साठ। तो समय की जगह पर हम लिखेंगे दो बटा में साठ। तो देखिए इस तरह से हम लिखेंगे चाल बराबर दूरी क्या है? दूरी है तीन और समय क्या है? समय है दो बटा में साठ। देखिए यहीं पर मुख्य रूप से समझना है कि समय यहाँ पर दो बटा में साठ कैसे आया। यदि यह आपको समझ में आ जाएगा तो इस प्रश्न में कुछ वो नहीं है। तो यह तो आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से आया है। यदि नहीं भी समझ में आया होगा तो अपने आप से कीजिएगा इस तरह से कि एक घंटा में जब होता है साठ मिनट या साठ मिनट बराबर मिलकर होता है एक घंटा, तो इसलिए एक मिनट में कितना घंटा होगा? तो एक बटा में साठ घंटा होगा, इसलिए दो मिनट बराबर दो बटा में साठ घंटा। अब इसको हमें सॉल्व कर देना है, तो देखिए किस तरह से होगा। तीन ऊपर है तो तीन इस तरह से हो जाएगा और यह नीचे में है तो ऊपर में जाएगा तो पलट जाएगा और यह हो जाएगा साठ बटा में दो, यह दो है ना तो दो हो जाएगा इस तरह से। अब हम इसको कटा देते हैं तो देखिए दो से साठ कितने बार में कटेगा? तीस बार में कटेगा। तो देखिए यहाँ पर तीन है और यहाँ पर क्या है? तीस है। तो तीस में तीन से गुणा कराएंगे तो यह आएगा नब्बे। तो यहाँ पर हमें क्या मालूम चला है कि यह जो ट्रेन है या रेलगाड़ी है इसकी चाल क्या है? तो नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि यह एक घंटा में नब्बे किलोमीटर चलती है। अब हमें इसमें निकालना क्या है? हमें दूरी निकालना है, ठीक। तब हम दूरी वाला सूत्र लिखेंगे। तो दूरी बराबर क्या होता है? आप सभी लोग जानते होंगे कि दूरी बराबर होता है चाल और गुणा समय। दूरी बराबर क्या होता है? तो चाल गुणे समय। चाल कितना है? चाल है नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। और समय कितना है? समय देखिए यहाँ पर दिया है छः घंटा, तो हम लिखेंगे छः। अब इसी को आपस में गुणा करा देना है। तो देखिए नौ छः चौवन, तो चौवन इस तरह से और एगो जीरो यहाँ पर जुट जाएगा, तो इतना किलोमीटर। तो यह ट्रेन जो है छः घंटा में कितना किलोमीटर चलेगी? यह चलेगी 540 किलोमीटर। तो इस तरह से इस प्रकार के प्रश्न को हल किया जाता है।